जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से khortha king official पे। आइए तो हम लोग एक मउनी फूल की अगली कविता को हम लोग समझते हैं, जिसका नाम है टीवी प्रचार। अब टीवी ये आप सभी को पता है, टीवी के बारे में तो आप सभी को पता है, टेलीविज़न के बारे में यहाँ पे बातें की जा रही है। टीवी का फुल फॉर्म तो टेलीविज़न आपको पता होगा भली भांति क्या होता है, तो ये सबको तो पता ही है, है ना। चलिए अब हम लोग समझते हैं कि इस कविता के बारे में, उसके बाद जो भी प्रश्न बन सकते हैं वो सारे प्रश्नों को हम लोग अंत में देखने वाले हैं। बोलते हैं कि जब से बनले राजीव सरकार। अब राजीव गांधी आप सभी को पता है कि भारत के छठे प्रधानमंत्री के रूप में जाने जाते हैं, जिनका कार्यकाल था उन्नीस सौ चौरासी से लेकर के उन्नीस सौ नवासी तक। इस समय में, इसी काल में राजीव गांधी का सरकार बनता है और उस समय से वैसी भैले टीवी प्रचार, यानी तभी से जो वो टीवी का प्रचार होना शुरू हुआ हो गया। सरकार टैक्स सरचार्ज उठाए ले उठाए दिल, यानी सरकार ने उस समय क्या किया कि जो भी सरचार्ज टैक्स वगैरह था वो कम कर दिया, जिसके कारण से टीवी प्रचार गांवे गांवे भेल। यही कारण है कि टीवी का प्रचार उस समय, उस काल में काफ़ी ज़्यादा प्रचार हुआ और टीवी का प्रचलन जो वो उस समय से बढ़ गया। प्राचीन युगे ऋषि मुनि जे खातिर लगावा हला ध्यान, यानी जिस ज्ञान को प्राप्ति करने के लिए, किसी चीज़ को जानने के लिए, किसी चीज़ों को समझने के लिए पहले के समय में क्या हुआ करता था कि ऋषि मुनि जो वो जप तप करते थे, है ना, ध्यान लगाया करते थे। वो आजकल के समय में क्या होता है कि एखन साक्षात नजरें देखे पाइए, प्रत्येक एतवार टीवी देखे जाइए। अभी समय में आपको रामायण में लगभग रामायण हो गया, महाभारत हो गया या अन्य जो भी सीरियल वगैरह हो गए, वो सभी चीज़ें आप टीवी में बड़े आसानी से देख पाते हैं प्रत्येक एतवार को। तो ये सब चीज़ें आप घर में देख लेते हैं। जाकर घरे फ्रिज, गोदरेज और टीवी सेट, जकर घरे टीवी और फ्रिज, गोदरेज गोदरेज टीवी सेट, तकर संगे फिल्टर पलंग और सोफा सेट। यानी जिसके घर में जाकर घरे फ्रिज, गोदरेज और टीवी सेट, तकर संगे फिल्टर पलंग और सोफा सेट, ये सभी चीज़ें जिसके घर में देखने को मिलता है, बाढ़ी जाहे उनकर लिविंग स्टैंडर्ड। ऐसा माना जाता है कि जिनके यहाँ पे फ्रिज, गोदरेज, टीवी सेट वगैरह हो गया, फलंग पलंग हो गया, है ना, फिल्टर, सोफा सेट, ये सभी चीज़ें होता है तो उनका लिविंग स्टैंडर्ड जो होता है वो बढ़ जाता है। दिन रात घर दिए हवाई गार्ड। अब मान लीजिए कि इतने सारे सामान है तो उसके लिए घर में एक गार्ड चाहिए, नहीं तो अगर कहीं जाएंगे तो पता चला डर होता है कि सब सामान कहीं चोरी ना हो जाए। देखे पैथिन लोके बड़ो स्टेटस। अब यहाँ से लोग जो देखते हैं उनको एक लगता है ना कि इनका स्टेटस जो वो थोड़ा बहुत बढ़ गया है, यानी थोड़ा एक अच्छा लगता है कि हाँ भाई मेरे घर में ये सारी चीज़ें हैं, सुख सुविधाएं हैं, तो वो बड़े अपने आप को एक महसूस करते हैं कि हाँ हम एक, हमारा जो स्टेटस है वो औरों की तुलना में काफ़ी ज़्यादा है।
बूझा हथिन इनकर बजट है सरप्लस। अब लोगों को ऐसे में लगता है कि इनका जो बजट है, यानी कह सकते हैं कि जो खर्च वगैरह है या पैसा कमाने का है, वो कहीं ना कहीं इनका बजट जो वो सरप्लस है। तभी तो अब मान लीजिए जिनके यहाँ पे खाने के लिए नहीं जुटेगा वो एक्स्ट्रा चीज़ खरीद पाएगा? नहीं खरीद पाएगा। तो पहले तो उनको क्या होता है कि वो ये चीज़ देखते हैं कि हमारे पास में सारी, सारी सुविधाएं कब होंगी, जब हमारे ज़रूरत के सामान, ज़रूरत की चीज़ें जब पूरी हो जाएगी तब हम कुछ एक्स्ट्रा चीज़ सोच पाएंगे। मान लीजिए कि अगर, अगर हमारे पास घर में खाने को नहीं है और हम बोले कि चलो भाई हम एक गाड़ी खरीद लेते हैं, तो होगा नहीं होगा। तो पहले तो हम ये देखते हैं कि हमारे जो मूलभूत सुविधाएं हैं उन मूलभूत सुविधाओं को कैसे पूरा किया जाए, वो उन मूलभूत सुविधाओं को पहले हम लोग देखते हैं। जब वो सारी मूलभूत सुविधाएं उ-, हमारे पास हो जाता है तो फिर हम लोग कुछ एक्स्ट्रा सोच पाते हैं, है ना। तो ये सारी बातें यहाँ पे कविता के माध्यम से किया जा रहा है। आगे लिखते हैं कवि कि टीवी है भिनु भिनु नाम, बड़ो छोटो कम बेसी दाम। अब जानते हैं कि टीवी के वो अलग अलग नामों से भी जाना जाता है, जिसमें से कुछ बड़े होते हैं, कुछ छोटे होते हैं और सबका अलग अलग जो है वो दाम देखने को मिलता है, है ना। बड़ो छोटो कम बेसी दाम। अब जो बड़ा टीवी है कलर टीवी होता है, वाइट टीवी होता है, कुछ एलईडी टीवी होता है, है ना। अब अभी तो के समय में अलग अलग किस्म का कुछ थ्री डी है, कुछ थ्री डी टीवी आ, आ गया है, है ना। तो ये सारी चीज़ें अलग अलग टीवी का अलग अलग दाम होता है। शादी ब्याहूँ करा हथिन मांग। अब देखिए शादी ब्याह में अभी भले मांग नहीं होता है, लेकिन ये कविता लिखा गया उन्नीस सौ छियासी में। ये कविता का पहला प्रकाशन उन्नीस सौ छियासी में आया है। समझ लीजिए कि ये लिखा गया है लगभग उन्नीस सौ अस्सी के दशक में। तो उन्नीस सौ अस्सी के समय में आपको पता है कि तिलक में जो मुख्य रूप में जो मांग करते थे वो क्या मांग करते थे, टीवी, साइकिल, रेडियो। उस समय जो क्या, क्या है कि तिलक में मांग करते थे कि हमको एटलस साइकिल चाहिए भैया, या तो फिर हमको क्या है कि हरकुलस या तो एटलस साइकिल चाहिए, या तो फिर क्या मांग करते थे, वो मांग करते थे हमें एक रेडियो चाहिए, है ना। या तो फिर क्या मांग करते थे, हमको जो वो ए, अगर रेडियो टेली ये सब नहीं है, साइकिल नहीं है, तो फिर हमको एक रंगीन टीवी या सादा टीवी चाहिए। तो ये सभी चीज़ों की मांग जो वो लोग करते थे उस समय। शहरे कलर और गाँव में भूमि के मांग, यानी शहर में अगर कोई व्यक्ति का शादी होता था, कोई लड़का का शादी होता था, तो उस समय वो कलर टीवी का डिमांड करते थे, और जो गांव में हुआ करते थे वो बोलते चलो भाई नहीं कुछ है तो सादे टीवी से काम चला लेंगे, क्योंकि सादा टीवी का भी उस समय काफ़ी ज़्यादा महत्व था। टीवी के भीतर नाना रकम छवि देखे पाइए। अब टीवी के अंदर में आपको अलग अलग रूप किस्म का छवि देखने को मिलतेगा। कुछ आप न्यूज देख लेते हैं, है ना, कभी कभी आप अलग अलग चीज़ों को देख पाते हैं, तो कई सारी अलग अलग चीज़ें देख पाते हैं। उसके अलावा बाप बाप बेटा बेटी पुतोहू करन छिपाए, तो ये सब चीज़ें एक साथ जो वो बैठ करके आज जो वो टीवी देख पाते हैं सभी को एक साथ।
तो इस प्रकार से क्या है कि टीवी के बारे में बताया जा रहा है कि जिस जिस चीज़ के लिए, है ना, एक ऐसा समय था जो कि टीवी का इतना ज़्यादा नशा था, हालांकि उस नशा का आज जो जगह ले लिया है वो टीवी के जगह पे अभी जो इसका स्थान ले लिया है वो मोबाइल ने ले लिया है। अब लोग जो वो टीवी कम देखते हैं, अब लोग जो वो दिन रात मोबाइल में लगे हुए होते हैं, है ना। तो ये कह सकते हैं कि नशा तो आज भी उसी तरह से है, बस क्या है कि इसका रूप परिवर्तित हो गया है, टीवी के जगह पे लोग मोबाइल में शिफ्ट कर गए हैं, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं। टीवी देखे बेटा बेटी पुतहू भेला थेथर। अब अतना टीवी सब देखे लगलथुन कि थेथर हो गलथुन, यानी ककरो कुछ बोला कुछ ना सुनथुन, है ना। तो अब धीरे धीरे बोल रहे सुना रहे कि पानी लेकर एक गिलास सुनिए रहथुन, टीवी देखे में सीरियल देखे में इतना सब व्यस्त हथु कि लानबे ना करतू। जब चार बार मांगबे तब एक बार एक गिलास पानी मिलतो। सभिन हवा हत कोरही लीलज माए कतर, यानी अब धीरे धीरे सबसे पहले तो कोरही होवे लगलथिन, काहे कि बैठल बैठल टीवी देखे के आदत लग गए। अब कुछ कहीं आना जाना कहीं कुछ काम दे दे तो तुरंत लगे लग तो अटकूट करे में खराब लगो है। लीलज मतलब धीरे धीरे थेथर हो गए, तो मतलब धीरे धीरे कोई चीज़ बात के अनसुना करने लगना धीरे धीरे, तो वो क्या हो जाता है उसको लीलज बोला जाता है। यानी धीरे धीरे वो सब नहीं बोलते कि लाज लाज भी धीरे धीरे खत्म होवे लगो है। आदमी एक एक बात के तीन बार बोल ले और एक बार सुनल को तो ओकरे धीरे धीरे कहल जाए, है ना। चालू भेलै जब से रामायणिक सीरियल देखे विदेशे बादल बदल रामायणिक मेमोरियल। अब जैसे जब से धीरे धीरे रामायण का सीरियल या और जो भी सीरियल स्टार्ट हुए तो धीरे धीरे लोगों को देखने का उत्सुकता बढ़ा, है ना। तो धीरे धीरे नशा लगने लगा धीरे धीरे सीरियल का। उसके बाद धीरे धीरे अलग सारे कई सारे सीरियल आने लगे, है ना। तो सीरियल देखे के लोग इतने निशा कि नौतन नौतन सुनिए पढ़िए रोजे किस्सा। अब धीरे धीरे सीरियल देखने का लोगों का इतना नशा चढ़ गया कि कई सारे किस्सा भी इसके इसको लेकर के सुनने को मिलता है। कुछ किस्सा यह भी है, यानी कुछ कहावत ऐसा है कि एक कहावत है कि एक कन्याएक हलै बिहाक लगन। अब मान ले टीवी एक कन्या के बिहाक लगन हलै और मड़वा छोड़ी टीवी देखे में भेली मगन। अब की यानी एक एक दने मड़वा है, अब मड़वा छोड़ करके वने कन्या जो वो टीवी देखे में लगल है। अब होते कि छूट गले लगन, जे शुभ लगन में शादी होबे खले उ लगन में जब अबे ना करले टीवी देखे में मगन हलै, छूट गले लगन, तब की भले शादी भेलै जखन अयलै दोसर लगन। अब पंडित जी कहलथिन कि अब उ लगन में तो अयलै ना, टीवी देखे लगले, अब दोसर लगन के इंतजार कर। तब दोसर लगन जब अयलै तब फिर दोसर शादी, दोसर लगन में शादी भेलै।
किछु मंत्री हले शपथ ग्रहण। अब वह तरी एक आर कहावत है कि कुछ मंत्री सबके हले शपथ ग्रहण, सेटा छोड़ी भेला सीरियल देखे में मगन। अब सब मंत्री सब इतना व्यस्त हो गलथिन सीरियल देखे में, टीवी देखे में कि आपन शपथ ग्रहण तक छोड़ दलथिन। शपथ ग्रहण करला बादे पाए के आदेश, जखन सीरियल देखल भेलै शेष। अब इतना वो सब देखे में मतलब व्यस्त हो गेलथिन कि शपथ ग्रहण करला बादे पाए के आदेश, यानी बाद में आदेश लेकर के ओकर बाद सीरियल देखल भेलै शेष। जब सीरियल देखल खत्म होलै ओकर बाद उ सब फिर की करलथिन, शपथ ग्रहण करलथिन। रेलगाड़ी यात्री सब करला करा हला सफर। अब वह तरी एक आर तीसरा कहावत है कि रेलगाड़ी यात्री सब एक बार करो हलथिन सफर, पहला सभिन सीरियल देखे का अवसर। तभी बीच में बीच में एगो स्टेशन में पहलथिन कि वहाँ सीरियल चल रहो, सब ट्रेन दलथिन रोक और कहलथिन पहले सीरियल देख ले ओकर बाद जीबै फिर हमनी। अब रेल रोकी देखला सीरियल तकर पर रेलगाड़ी चलल। अब अतना देखे के शौकीन हलथिन कि मतलब ट्रेन गाड़ी तक रोक दलथिन ओकर बाद देख करके। हालांकि सब कहावत लगे है ना, सच्चाई कितना होते तो खैर समझे वाला बात है, लेकिन कोई गारंटी ना है, काहे कि देश लगो भारत, यहाँ पे कुछ भी हो सको है, है ना। एते बढ़ले एखन टीवी के निशा, भूली जाता सब छुआ जीवन एक दिशा। अब इतना बढ़ गए टीवी के निशा कि भूल गए कि जीवन का दिशा क्या है, हमारा दशा क्या है, हमारा भविष्य क्या है, वो सारी चीज़ें लोग भूल गए। ठीक उसी प्रकार से आज जो वो आज आप अगर इन चीज़ों को अगर टीवी से कंपेयर करना हो तो आज इसके जगह पे आप मोबाइल से कंपेयर करें, बस ठीक वही चीज़ है। और सारी चीज़ें आप अगर हम आज के आज के मान लेते हैं कि कवि के रूप में आज अगर हम होते तो ये टीवी के जगह पे हम क्या करते, मोबाइल लिख देते और यही कविता हम हूबहू उतार देते, क्योंकि लगभग सारे चीज़ जो वो इसमें से आजकल के समय में तो कई लोग घर का खाना जला देते हैं मोबाइल में सीरियल देख मोबाइल देखने के चक्कर में। कई लोग ए, काम भूल जाते हैं, कई लोग कुछ करने करने के लिए, है ना, तो कितना कुछ भूल जा रहे हैं मोबाइल देखने के चक्कर में। तो आज कह सकते हैं कि टीवी से तो आज ज़्यादा ज़्यादा असर देखने को मिलता है। उसके बाद बोलते हैं कि पढ़ा सुना छोड़ी हता बेकार, जिंदगी बीतना हतन मार। यानी धीरे धीरे ऐसा हो जाएगा कि पढ़ा पढ़ा पढ़ना सुनना, क्योंकि लोगों का जो ना मानसिक सोच जो है वो धीरे धीरे क्या हो रहा है कि अब लोगों का कम हो रहा है। जितना चीज़ें आप पहले सोच सकते थे वो सोचने का जो शक्ति है, है ना, स्मरण शक्ति हो गया या तो और जो भी सोचने का जो क्षमता था वो धीरे धीरे लोगों का कम होने लगा। कारण क्या है? क्योंकि लोगों का जो माइंड है ना वो सीमित होने लगा है। सीमित क्यों होने लगा है ये आप भली भांति जानते हैं।
क्योंकि लोग जो वो एक कुएं के मेढक के रूप में बन गए हैं। लोग जो वो दुनिया को देखने के, भले आप दुनिया से न्यूज आप देख पा रहे हैं, लेकिन आप एक घर में रूम में पैक होकर के पूरा दिन रात मोबाइल में लगे हुए हैं। भले आपको दुनिया की खबरें पता है, लेकिन आप क्या है, एक रूम में घुस करके बैठे हुए हैं, दिन रात लगे हुए मोबाइल पे। तो इसका असर तो कहीं ना कहीं आपके माइंड पे पड़ेगा ही। यही कारण है कि धीरे धीरे लोग जो वो सीमित होते जा रहे हैं। उसके आगे बोलते हैं जिंदगी बीतना हतन मार। तो ऐसा अगर आप नशा इस तरह से अगर कहीं आपका बना रहा मोबाइल और ये मोबाइल टीवी का, तो हो सकता है कि आगे आपके भविष्य में कह सकते हैं कि आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो सकता है। आपको ज़िंदगी को बिताना यानी ज़िंदगी जीने में आपको काफ़ी ज़्यादा मार होने लगेगा, कठिनाई होने लगेगा, कैसे आप अपने जीवन को पूरा कर पाएंगे। कथाएं है कि ताश पांचा और पासाली, ताश पांचा और पासाली, यानी एक कथा है कि जो व्यक्ति है ना, जो जो छुआ या जो बच्चा ताश पांचा और पासाली, पांचा यानी कह सकते हैं कि आपको पता है कि बचपन में क्या क्या खेल होता है, तो गुल्ली डंडा होता है, गोली हो गया है ना, टीवी का नशा हो गया, और भी ताश हो गया, जुआ हो गया। तो कुछ ऐसे चीज़ होते हैं जो कि लोगों के लिए खराब है। तो बोलते हैं कि ये तीनों चीज़ जो बच्चा कर लिया वो पूत नशाली। पूत मतलब होता है बेटा, या कह सकते हैं कि वो पूत मतलब बच्चा कह सकते हैं, है ना, बच्चा को आप समझ सकते हैं। तो वो बच्चा क्या होता है कि वो खराब हो जाता है, है ना। जो ये तीन चीज, जो बच्चा यह तीन चीज जो वो खेलता है वह पूत जो वो नशा जाता है, यानी खराब हो जाता है। तैसने जब से घरे टीवी बैसली, पढ़वैया छुआ सबे दिमाग हवे लागल खाली। यानी जब से घर में टीवी देखने के लिए बच्चे जो वो बैठने लगे, टीवी के पास जो वो दिन रात बिताने लगे, तो पढ़वैया छुआ सबके दिमाग हवे लागल खाली। तो वहां से क्या हुआ कि कई सारे दिमाग में हो सकता है कि देखिए अब हर चीज़ का एक सकारात्मक पहलू होता है, एक नकारात्मक पहलू होता है, है ना। हर जीवन के कैसे कहते हैं ना कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो हर आपके रास्ते में भी आपके दो दो रास्ते यहाँ पे भी दिखाई देते हैं। एक होता है आपका पॉजिटिव और एक होता है नेगेटिव। अब ये डिपेंड करता है कि आप उसका यूज किस प्रकार से करते हैं। जरूरी नहीं कि टीवी हर चीज़ में खराब ही होता है, खराब नहीं है, लेकिन ये मायने रखता है कि आप उसका उपयोग किस रूप में कर रहे हैं, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मान लेते हैं कि मोबाइल है तो मोबाइल भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इसका प्रभाव भी है, यानी सकारात्मक कुछ इसके गुण हैं तो कुछ इसके अवगुण भी हैं, यानी कुछ इसके दोष भी हैं। तो डिपेंड करता है कि आप इसके गुण को एक्सेप्ट करते हैं या आप इसके दोष में खो जाते हैं, तो ये दोनों आपके ऊपर में निर्भर करता है।
तो ये यही बोलते हैं कि कथाएं है कि ताश पांचा पासाली तीने पूत नासाली, यानी ये तीनों चीज जो बच्चा खेलता है उसका पूत जो वो नसा जाता है, यानी खराब हो जाता है। तैसने जब से घरे बैसली पढ़वैया छुआ सबके दिमाग हवे लागल खाली, तब से बच्चों का दिमाग जो वो खाली होने लगा। भाल मंद गुण दोष है टीवी कर लो विचार, एकर ले बेसी कहना हते बेकार। अब देखिए कि भला भी है, कुछ मंद यानी बुरा भी है, है ना, गुण भी है और दोष भी है टीवी का। तो ये बोलते हैं कि कवि बोलते हैं कि टीवी का गुण और दोष ये दोनों पर हमने विचार किया, कुछ इसके गुण भी हैं तो कुछ इसके दोष भी हैं। अब डिपेंड करता है कि आप इसके गुण को एक्सेप्ट कर रहे हैं, यानी गुण को आप ले रहे हैं, या इसके अवगुण को आप ले रहे हैं, ये आपके ऊपर में निर्भर करता है। तो वही बोलते हैं कि अब एकर ले बेसी आर की कहबो, एकर से बेसी आर कहबो तो बेकार हो जितो, फिर कहतुन कि ज़्यादा ज़्यादा कवि बोले लगलथिन, है ना, उतना भी ना बोले लगे, उतना भी ना देखिए हमने। लेकिन कवि जी अपन स्तर से सोचले थिन और कहलथिन, वो कोई गलत ना कहलथिन। वर्तमान समय में अगर टीवी के जगह पे टीवी के जगह पे अगर कहीं मोबाइल के रूप में देखल जाए तो कोनो गलत ना है। जैसन पहले टीवी के निशा हले वह तरी आज जे वो मोबाइल के निशा सबके हो गेले। अब डिपेंड करो है कि हमने ओकर कैसन उपयोग करो ये, सकारात्मक चीज़ के अगर में लिए या तो फिर नकारात्मक चीज़ के। सबके गुण और दोष भी है, है ना, हर चीज़ के गुण और दोष है। तो अब डिपेंड करो कि हमने अगर में किस तरह से अगर उपयोग करल जाए। आगे अब यहाँ से सवाल बनता है कि अब ये तो कविता आपका खत्म हो गया, अब सवाल उठता है कि यहाँ से कैसे कैसे प्रश्न आपके पूछे जा सकते हैं। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको कोई कविता आपको पढ़ना नहीं है और ना ही आपको इंटरटेनमेंट के लिए आपको ये पढ़ाया जा रहा है। आपको किस लिए पढ़ाया जा रहा है? हाँ, हो सकता है कि केवल आपको यही उद्देश्य नहीं है इस कविता को पढ़ाने का कि केवल आप एग्जाम पास करें। अगर आप एग्जाम नहीं भी बैठते हैं या तो नहीं भी पास होते हैं, लेकिन कम से कम आप इसकी अच्छाइयों को आप ज़रूर समझ सकते हैं और सीख सकते हैं और अपने आने वाले भविष्य में बच्चों को आप ज़रूर सिखा सकते हैं इसका अर्थ क्या है। लेकिन फिर भी चलिए अभी हम लोग एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि कैसे कैसे प्रश्न यहाँ से बन सकते हैं। सबसे पहला सवाल बनेगा कि टीवी प्रचार कैसन रचना लागे। तो यहाँ पे ये बन सकता है कि कैसन रचना लगे, तो हम लोग लिखेंगे कि यह कविता है। किस प्रकार की रचना है? तो यह एक कविता है। पहला तो ये हो गया। कैसी कविता है भाई? तो यह एक उपदेशात्मक कविता के रूप में है, हाँ, जहाँ पे एक उपदेश दे रहे हैं कि ऐसे ऐसे इसके गुण है, दोष है। अब डिपेंड करता है कि आप इसका उपयोग जो वो किस रूप में करते हैं। अगला सवाल बन सकता है कि इस कविता के कवि कौन है? तो कवि का नाम क्या है? santosh kumar mahto है, जो कि ऊपर में हम लिख दिए, तो पूरा लिखने की आवश्यकता नहीं है। फिर अगला सवाल बन सकता है कि टीवी प्रचार कौन किताबें छपल या कौन किताबें उखरबल है।
तो यह क्या हो जाएगा? एक मउनी फूल इसका जो वो आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एक मउनी फूल। एक मउनी फूल किताब में यह कविता छपी हुई है। और सवाल क्या बन सकता है? अब यहाँ पे राजीव गांधी शब्द का प्रयोग किया गया है, है ना। राजीव गांधी आए हैं यहाँ पे, तो राजीव गांधी आप सभी को पता है कि उन्नीस सौ चौरासी से लेकर के उन्नीस सौ नवासी तक ये प्रधानमंत्री थे। कौन से प्रधानमंत्री थे? तो भारत के ये छठे प्रधानमंत्री थे, है ना, छठा प्रधानमंत्री थे ये भारत के। उस समय राष्ट्रपति कौन थे? तो आर वेंकट रमन उस समय जो थे भारत के राष्ट्रपति थे, जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे भारत के। साथ ही साथ और क्या सवाल बन सकता है भाई? कवि परिचय यानी santosh kumar mahto जी से संबंधित सवाल बन सकता है। तो ये हमने जब स्टार्टिंग किया था एक मउनी फूल में, जब परिचय हम लोग पढ़ा रहे थे, तो वहीं पे ये सारी चीज़ें हम लोग पहले कवर कर चुके हैं, है ना। तो इनके बारे में तो पहले हम लोग बात कर चुके हैं कि गांगजोरी में इनका जन्म हुआ था, है ना, उन्नीस सौ तीस में इनका जन्म हुआ था। ये सारी बातें हम लोग पहले बात कर चुके हैं। इनके पिता का नाम, माता का नाम, कितना ये पढ़े लिखे हैं, कहाँ पे इन्होंने पढ़ाया था, क्या इनकी शिक्षा दीक्षा रही है, क्या ये नौकरी किए, कौन कौन सी इनकी रचना है, वो सभी चीज़ें हम लोग पहले बात कर चुके हैं। तो अगर आपने पहला वीडियो नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। जब परिचय वीडियो आप देखिएगा स्टार्टिंग में, तो वो सारी चीज़ें हम लोग स्पष्ट रूप में वहाँ पे देखे हैं। तो कवि परिचय से सवाल बन सकता है। और क्या सवाल बन सकता है? ये सारी कविता में जो कठिन शब्दावली का प्रयोग किया गया है, वो कठिन शब्दों के से संबंधित प्रश्न आपके पूछे जा सकते हैं। जब हम लोग इसमें से जो भी प्रश्न देखेंगे तो वहाँ पे हम लोग डिटेल में हम लोग हर चीज़ को समझेंगे कि कौन-कौन से प्रश्न यहाँ से आपके आने वाले समय में सवाल जो पूछा जा सकता है। जैसे यहाँ पे कोढ़ी, तो कोढ़ी के माने क्या हुए? आलसी। लीलज यानी लीलज मतलब निर्लज नहीं बोलते हैं कि लील, लीलज यानी जिसको थोड़ा बहुत थेथर हो जाए आदमी, यानी ए, कोई व्यक्ति को बार बार बोला जा रहा है लेकिन सुन नहीं रहा है, तो उसको वैसे को बोला जाता है ये सब चीज़ें। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखना है। चलिए, तो उम्मीद करते हैं कि आज का ये सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। इसी तरह से अगर चीज़ें आपको समझ में आया होगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और मिलते हैं नई कवि, अगली कविता में, जिसका नाम है एखन तीन हाड़ी पानी एक हाड़ी नाय भरे। ये काफ़ी अच्छी कविता है, तो इस अगली कविता जो है वो हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग अगली कविता में। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। अगर आपको ये सभी चीज़ों का पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ पे आपको सारा पीडीएफ जो वो अवेलेबल करवाया जाता है। तो टेलीग्राम चैनल जो वो लिंक के डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको डाला हुआ है, वहाँ से भी आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं, या तो टेलीग्राम में आप सर्च करिएगा khortha king official सर्च करेंगे आपको आ जाएगा, वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए।